Hello everyone, welcome to my channel. आज मैं आपके साथ सॉक्स बनाने की वीडियो शेयर कर रही हूँ। आप ये सॉक्स बच्चों के भी बना सकते हैं, बड़ों के सॉक्स भी इसी तरीके से बना सकते हैं। तो मैं यहाँ पे अपनी बेटी के लिए बना रही हूँ। तो मेरी बेटी है जो है उसके साइज़ के हिसाब से आप 10 साल तक के बच्चे का ये बना सकते हैं। तो यहाँ पे सबसे पहले हम चेन बना करके तैयार करेंगे। तो आप अपने बच्चे के पैर के हिसाब से देख लें लंबाई। बाकी मैं यहाँ पे अपनी बच्ची के लिए बना रही हूँ, तो मैं यहाँ पे थर्टी टू फंदे ले रही हूँ, थर्टी टू चेन बना रही हूँ। तो एक बार चेन बना लेते हैं, फिर आगे का डिज़ाइन मैं आपको दिखाती हूँ। तो यहाँ पे देखिए मैंने ये चेन बना के तैयार कर ली है। थर्टी टू यानी कि बत्तीस मैंने चेन बना ली है यहाँ पे। और अब इसको हम इसके आगे तीन चेन और बनाएंगे और इसके बाद फिर हम थर्ड वाली चेन में एक डबल क्रोशिया बना लेंगे। तो यहाँ पर हमारी ये दो चेन बन गई हैं। नेक्स्ट वाली चेन में भी हम डबल क्रोशिया बनाएंगे और इस पूरी रो को हम डबल क्रोशिया ही बनाएंगे। ये जो डिज़ाइन है इससे सिंपल सा ही बना रहे हैं हम, बहुत सिंपल तरीके से, जो कि beginner हैं वो भी बना सकते हैं। तो यहाँ पे डबल क्रोशिया करके ही हम इस पूरे डिज़ाइन को कंप्लीट करेंगे। तो यहाँ पे पूरी रो हमें बनानी है डबल क्रोशिया करके। तो पहले मैं ये रो कंप्लीट कर लेती हूँ और फिर मैं आपको ये दिखाती हूँ। तो यहाँ पे देखिए मैंने ये पूरी रो कंप्लीट कर ली है। अब हम इसे पलट लेंगे और रॉन्ग साइड से बनाना शुरू करेंगे। यहाँ पे हमने सबसे पहले तीन चेन बनानी है और उसके नेक्स्ट वाले चेन के अंदर हमें बनानी है डबल क्रोशिया। तो हमारी ये जो चेन है ये डबल क्रोशिया में ही काउंट होगी। उसके नेक्स्ट में भी हम बना लेंगे डबल क्रोशिया। इसी तरीके से डबल क्रोशिया करके इस वाली रो को भी कंप्लीट करेंगे। तो इसी तरीके से हमें ये रो कंप्लीट कर लेनी है और उसके बाद फिर हमें इसी तरीके से पलट के इसको रॉन्ग साइड से फिर से बनाना है डबल क्रोशिया। तीन चेन बनानी है पहले और उसके बाद फिर हम इसमें डबल क्रोशिया बनाएंगे। तो इसी तरीके से यहाँ पे हम इसको बना करके तैयार करेंगे और तकरीबन पंद्रह सोलह रो बना लेंगे। अपने बच्चे के पैर के हिसाब से बनाए। मैंने यहाँ पे पंद्रह रो बना लिए हैं और अब ये देखिए ये हमारे पास एक स्क्वायर पीस बन के तैयार हो गया है और यहाँ पे धागा मैंने काट दिया है, यहाँ नॉट लगा लेंगे। तो अब हम इस स्क्वायर पीस से ही बना के तैयार करेंगे हमारा सॉक्स। तो ये देखिए ये इस तरीके का बन चुका है। इसको रॉन्ग साइड से, उल्टी साइड से हम ले लेंगे और एक साइड से जहाँ पे मेरा हाथ है यहाँ से यहाँ तक सिलाई करेंगे और यहाँ से यहाँ तक सिलाई करेंगे। इसको इस तरीके से सिलाई करना है और पीछे की साइड से भी हमें इसे सुई धागे की मदद से सिल लेना है। तो सबसे पहले मैं यहाँ से आगे से इसको सिल लेती हूँ और बहुत ही बारीक बारीक करके सिलना है।
तो यहाँ पे देखिए इस तरीके से पहले आपको नॉट लगानी है और फिर जैसे हम कपड़े को सिलते हैं बिल्कुल उसी तरीके से इसको सिल करके तैयार करना है। तो यहाँ से हम ऊपर तक इसको सिल लेंगे आगे की साइड से। पहले हम इसे ऊपर तक सिल लेते हैं इस तरीके से। अब हम यहाँ पे फ्रंट साइड से ऊपर से इसको इस तरीके से सिलाई लगाएंगे। तो अब इस तरीके से इसको काट लेंगे धागे को और पीछे की साइड से भी इसी तरीके से सिल करके थे तैयार कर लेंगे यहाँ से। तो हमने इसको पीछे से भी सिल करके तैयार कर लिया है, ये देखिए। अब इसको हम पलट के सीधा कर लेंगे। तो ये देखिए एक सॉक्स हमारा बन के रेडी हो गया है। बहुत ही इजीली बना सकते हैं, डबल क्रोशिया से ही बनाना है और बहुत ही सिंपल डिज़ाइन है। आप इस तरीके से बनाएंगे तो आपके बच्चे के लिए बहुत ही वार्म रहेंगे ये ऊन के बने हुए सॉक्स। तो ये आप ज़रूर बनाएं। तो ये देखिए ये मैंने अपनी बेटी के पैर के हिसाब से बनाया था, इसको मैंने पहना के देखा एकदम फिट आ रहा है। आप चाहें तो आगे फ्लावर बनाकर भी लगा सकते हैं। तो मैंने इसे अभी सिंपल रखा है। अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक और शेयर करें। And thanks for watching this video.